दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाएं मेरी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी चैनल पे। दोस्तों, आज आप देखोगे जीप कंपनी के इस flexbox का unboxing प्लस honest review कि भाई ये चीज कैसी है। दोस्तों, नॉर्मली ये जो flexbox होते हैं या इसे जिसे हम राउंडर कहते हैं या एक्सटेंशन कॉर्ड जिसके अंदर आता है, तो ये ऑनलाइन काफ़ी महंगा मिलता है। दोस्तों, मैंने इसे Dmart से परचेज किया है एंड ये सिर्फ मुझे 149 रुपीज़ में मिला है, जबकि दोस्तों इसकी जो एमआरपी है ये ऑलमोस्ट 360 रुपीज़ बॉक्स पे प्रिंटेड है। तो चलो करते हैं इसका एक क्विक unboxing एंड then आप देखोगे इसका review भी। अगर आपको इसे परचेज करना हो तो आप इसे अपने नज़दीकी Dmart से जाके परचेज कर सकते हो। एंड अगर आपके घर के नज़दीक कोई Dmart ना हो एंड या तो आप इसे परचेज ना कर पाओ तो दोस्तों मैंने ऑनलाइन भी काफ़ी सारे फ्लेक्स बॉक्सेस की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट में दे दी है, आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हो। ओके, सो नाउ यहाँ पे ये है इसका बॉक्स एंड आप देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा है जीप, ये कंपनी का नाम लिखा है। यहाँ पे ये g-square एंड इसके जो सारे फीचर्स है ये मेंशन है। This is how it looks. यहाँ पे लिखा है g-square एंड यहाँ पे generic name flex box and ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे मेंशन है। आप देख सकते हो month and year of manufacture है 9 2021, MRP इसकी 360 लिखी गई है। ये मैन्युफैक्चर किया गया है इन सिलवासा, दादरा एंड नगर हवेली, ठीक है। एंड यहाँ पे ये इनके थाने का एड्रेस है महाराष्ट्र का। सो, यहाँ पे इनका ये customer care number and everything is given. इस साइड लिखा है कि ये एक कंफर्ट डिज़ाइन में आता है, सेफ्टी एंड ग्रिपिंग सिस्टम है इसमें। एंड यहाँ पे आपको एलईडी ऑन ऑफ स्टेटस नज़र आ जाएगा and this is an international socket. तो इसे हम देख लेते हैं। चलो अब इसे कर देते हैं क्विकली अनबॉक्स। सो अनबॉक्स करते ही आपको बॉक्स के अंदर से ये flexbox मिल जाएगा एंड बाकी और कुछ नहीं आता इसके अंदर। सो इसे हम साइड में कर देते हैं। अब बात करें इस flexbox की, तो सबसे पहले एक ये चीज़ मुझे ये अच्छी लगी कि इसकी जो फिनिशिंग है ये काफ़ी स्मूथ है। सो, बहुत ही बढ़िया फिनिशिंग दी गई है, बहुत ही स्मूथ फिनिशिंग है। बात करें इन पॉइंट्स की तो इसे तो अभी हम यूज़ करके देखेंगे ताकि पता चल जाएगा कि ये कैसे है। ये ऑन ऑफ के स्विच दी गई है एंड इससे आप जो है ऐसे आप ये कॉर्ड को बाहर निकाल सकते हो। बात करें इस प्लग पिन की तो ये एक जो ये 2 पॉइंट वाली जो प्लग पिन है ये ऐसे दी गई है। इसकी अगर फिनिशिंग की बात करें अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा you know सुप्रीमली बढ़िया हो वैसा नहीं है, बट अच्छी है। यहाँ पे प्रोटेक्शन दी गई है। Wire is also good and मोटा वायर है। बात करें इसके जो ऐसे ये जो रोल हो रहा है ये काफ़ी स्मूथ हो रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है। चलो पूरा पूरा वायर एक बार निकाल के देख लेते हैं।
सो यहाँ पे वायर काफ़ी लंबा है, अच्छा खासा है, स्मूथ है। इसको अगर बंद करना है तो यही इजीली ये जो डिज़ाइन ऐसी दी गई है कि इसे आप इस तरीके से आप अगेन आप बंद कर सकते हो। अब चलो इसे एक बार यूज़ करके भी देख लेते हैं। सो नाउ अब मैंने यहाँ पे ये दोनों एडाप्टर्स को कनेक्ट कर दिया है एंड आप देख पा रहे हो ये दोनों ही मोबाइल्स यहाँ पे चार्ज हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये चार्जिंग इंडिकेटर चालू है एंड यहाँ पे भी ये सेम चीज़ है। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने एक चीज़ ये ज़रूर नोटिस की कि क्योंकि इसकी डिज़ाइन ऐसी बनाई गई है तो यहाँ पे अगर आप ऐसे ये दो चार्जर्स को यूज़ करोगे तो शायद उसके बाद यहाँ पे एक थ्री पिन यूज़ करना इम्पॉसिबल ही हो जाएगा, क्योंकि थ्री पिन के नॉर्मली जो हेड आते हैं वो काफ़ी बड़े आते हैं, तो इसे आप इजीली तो यूज़ नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो या तो फिर भाई आपको एक कॉम्बिनेशन में शायद यूज़ करना पड़े या फिर कॉम्बिनेशन में शायद ना भी यूज़ हो और आपको सिर्फ एक ही थ्री पिन यूज़ करनी पड़े। बट यहाँ पे आप ये दोनों एडेप्टर्स को आप इजीली आप यूज़ कर पाओगे एक साथ। एंड ये डिज़ाइन बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं कर रही है, आपके जो एडेप्टर्स हैं वो ईजिली इस तरीके से यहाँ पे लग के आ जाते हैं, तो यहाँ पे इन चीज़ों में कोई दिक्कत नहीं आ रही है। So now here's my final review on this one. दोस्तों यहाँ पे मुझे तो ये flexbox काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि दोस्तों डेढ़ सौ रुपये के प्राइस पॉइंट के हिसाब से इसकी डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छी है, इसका रोटेशन भी ये काफ़ी स्मूथ है एंड वायर भी ये देखिए इजीली आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें मुझे ऑब्वियसली काफ़ी अच्छी लगी। मुझे सिर्फ यहाँ पे दो चीज़ें जो है वो नहीं अच्छी लगी, वो ये कि एक तो यहाँ पे ये थ्री पिन प्लग होना चाहिए था, देन ये और भी ज़्यादा बेटर हो जाता। एंड सेकेंडली और एक चीज़ ये कि दोस्तों इसके बॉक्स पे जो है यहाँ पे वारंटी के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं है। ऑल्दो जब मैंने इसे Dmart से ख़रीदा तो मैंने सीधा you know payment कर दी और मैं सीधा मैंने चेकआउट कर लिया, तो मैंने वहाँ पे किसी को पूछा नहीं कि इस पे वारंटी है या नहीं। हालांकि वहाँ पे मुझे किसी ने बोला भी नहीं कि यहाँ पे इस पे वारंटी आपको मिलेगी या नहीं। सो दिस इज़ समथिंग जो ये मुझे कंफर्म नहीं है। अगर मैं नेक्स्ट टाइम जब भी Dmart जाऊँगा तो मैं वहाँ पे उनसे ये ज़रूर कंफर्म करूँगा एंड फिर ये मैं आपको पिन कमेंट में अपडेट भी कर दूंगा अगर इस पर कोई वारंटी अवेलेबल होती है तो। बाकी एज ऑफ नाउ अगर इस प्राइस पॉइंट की बात करें तो इस हिसाब से मुझे ये काफ़ी बेहतर प्रोडक्ट लगा एंड ऑब्वियसली ये काफ़ी बढ़िया तरीके से यूजेबल भी है। अब इसकी ड्यूरेबिलिटी कैसी रहती है ये मैं आपको again six months down the line pin comment में नीचे अपडेट ज़रूर कर दूंगा, जिससे आपको भी पता चले कि ये प्रोडक्ट क्या तभी भी काम कर रहा है या नहीं।